लगातार आप देख रहे होंगे कि दिल्ली में जो किसानों का आंदोलन चल रहा है, वह आंदोलन लगातार बढ़ता जा रहा है, उसका विस्तृत रूप फैलता जा रहा है और पूरे भारत के किसानों ने दिल्ली की तरफ रुख कर लिया है। इसे देखकर के सरकार के पसीने छूट चुके हैं और ये जो अडानी अंबानी जैसे जो पूंजीपति हैं, इन पूंजीपतियों के भी हौसले पस्त हो चुके हैं कि किसान इस समय सड़क पर उतर चुका है। उस किसान के आंदोलन को रोकने के लिए तरह-तरह के अफवाह उड़ाए जा रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि भारतीय जनता पार्टी का जो आईटी सेल है, वह आईटी सेल किसानों के आंदोलन को लेकर के तरह-तरह का अफवाह उड़ा रहा है। लोग सवाल पूछ रहे हैं, यहाँ तक कि ये भड़वागिरी करने वाली, दल्लागिरी करने वाली जो मीडिया है, यह मीडिया भी पूछ रही है कि आखिर किसानों को उसका कौन रहा है। कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आखिर किसानों का फंड कहां से आ रहा है। मैं ये पूछना चाहता हूं भड़वागिरी करने वाले इन दलालों से कि किसान को फंड की जरूरत नहीं होती। यह किसान ऐसा है कि अपने पसीने से सींच करके अन्न पैदा करता है और पूरे दुनिया के लोगों को जिंदा रखता है और लोगों को फंड भी देने का काम करता है। किसान एक ऐसा व्यक्ति है कि किसान के घर में अगर कोई भिखारी भी आ जाए, किसान भले भूखा हो लेकिन भिखारी को वापस नहीं जाने देता है। किसान भले जो है फटे पुराने कपड़े में लिपटा हो, लेकिन कड़कड़ाती हुई ठंड में अगर उसके दरवाजे पर कोई भी अगर आदमी आ जाए तो शायद वह कपड़े की व्यवस्था करके पूरी रात गुजारने का काम करता है। अब पूछते हो कि किसान का फंड कहाँ से आ रहा है? फंड की जरूरत किसान को नहीं होती है। फंड की जरूरत ये भारतीय जनता जैसी पार्टी जो है, ऐसे पार्टियों की जरूरत होती है, क्योंकि सेवन स्टार और फाइव स्टार का ऑफिस इन्हें बनाना है। किसान को कोई फाइव स्टार घर नहीं बनाना है। किसान तो झुग्गी या झोपड़ी में रहता है जनाब। अगर दिल्ली में कोई सांसद और विधायक अगर जाता है तो रहने के लिए उसे फाइव स्टार होटल चाहिए, पीने के लिए उसे जो है हिमालया का बोतल चाहिए। अरे जनाब, ये तो किसान है। किसान फाइव स्टार होटल में नहीं रुकता है। किसान तो किसी पेड़ के नीचे अपना आशियाना ठिकाना लगाता है और वहीं सो जा रहा है। उसे कोई फाइव स्टार होटल का भाड़ा नहीं देना है कि उसे फंड की जरूरत है। और खाने के लिए उसे कोई गाजर का हलवा नहीं खाना है, पनीर नहीं खाना है, काजू और पिस्ता नहीं खाना है कि उसको जो है हजारों रुपए की जरूरत है। वो तो घर से आटा लेके गया है, आटा गूथेगा, पेड़ से लकड़ी तोड़ेगा, सड़क पे जलाएगा और वहीं जो है वो खाना बनाएगा, वहीं खाएगा।
उसे साहब कौन सी जरूरत है फंड की? और जो लोग ये कह रहे हैं कि किसान को फंड की जरूरत है, हिमालय का पानी ये सांसद पीता है, हिमालय का पानी ये विधायक पीता है, हिमालय का पानी ये जो है मंत्री और संतरी पीते हैं। किसान को हिमालय का पानी नहीं चाहिए जनाब। किसान को कोई हैंड पाइप अगर दिखाई दे गया तो हैंड पंप चलाएगा, पानी पिएगा, बोतल में भरेगा, अपना काम चला लेगा, उसे फंड की जरूरत नहीं है। लेकिन यह किसान की चेतावनी है। मैं आप लोगों के माध्यम से यह कहना चाहता हूं कि अडानी, अंबानी, मोदी, शाह और राजनाथ सिंह, आप लोग अब भी ठीक अपना होश ठिकाने कर लो, क्योंकि अभी ट्रेन बंद है, उसके बावजूद भी किसान इतनी बड़ी संख्या में वहां पहुंच चुका है। शायद अगर ट्रेन चलती होती तो आज दिल्ली के अंदर पांच करोड़ किसान घुस गया होता, पूरे दिल्ली में त्राहिमाम मच जाती। तो किसान विरोधी जो बिल है इसको आप लोग वापस करिए और ये अफवाह मत उड़ाइए कि किसानों को फंडिंग की जरूरत कहाँ से है। फंडिंग की जरूरत किसानों को नहीं है, फंडिंग की जरूरत उन भगवा आतंकियों की है जो गाय के नाम पे राजनीति करते हैं, गाय के नाम पर फंड इकट्ठा करते हैं और गाय को रात में काटते हैं और किसी मंदिर पे फेंक के और कह देते हैं कि मुसलमानों ने गाय काटी है। ये हिंदू और मुसलमान में दंगा करवाने वाले लोग, इनको फंडिंग की जरूरत है। फंडिंग की जरूरत किसान को नहीं है, फंडिंग की जरूरत सुबोध सिंह इंस्पेक्टर जो हैं उनके हत्यारों को हो सकती है, जो गाय के नाम पर इंस्पेक्टर सुबोध सिंह की हत्या करते हैं और यही भाजपा के लोग, यही सरकार के लोग उस हत्यारे को माला पहनाते हैं और जब जेल से छूट के आता है तो उसको क्या करते हैं पता है? उसको अपने संगठन में भी रख लेते हैं। फंड की जरूरत इनको होती है, फंड की जरूरत साहब किसान को नहीं है। अगर किसान के पास फंड होता तो बिटिया की शादी में वो जमीन पे बैठा के लोगों को खाना नहीं खिलाता। 500 करोड़ की जो शादी है वो किसी किसान की बिटिया की नहीं होती है। 500 करोड़ की जो शादी होती है वो किसी किसान की बिटिया की नहीं होती है। ये अरबों रुपए की जो शादियां होती हैं, करोड़ों रुपए की जो शादियां होती है, यह ये दल्लागिरी करने वाले, जो भड़वागिरी करने वाले जो सांसद हैं, विधायक हैं, इनकी होती है। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि किसानों पर आंख उठाना बंद करो, अफवाह, अफवाह बंद कर दो।
किसान को जरूरत नहीं है किसी के फंड की। किसान तो अगर एक बोरी आटा घर से लेके चला गया, पचास किलो चावल घर से लेके चला गया, तो एक महीने वो दिल्ली में बैठ के आंदोलन करेगा। और तुम्हारे लिए अगर दिल्ली में एक महीने रहना हो गया लाव लश्कर और लग्जरी गाड़ी लेकर के, तो तुमको करोड़ों रुपए चाहिए, फंड चाहिए। तुम क्या कराओगे? फंड लेने के लिए किसी की हत्या कराओगे, फंड लेने के लिए किसी का प्लांट बंद कराओगे, फंड लेने के लिए कहीं जाके जो है अस्पताल वाले के यहाँ जो है उसके अस्पताल पर धरना दोगे, तुम गुंडा टैक्स लोगे। ये तुम्हें ज़रूरत पड़ती है, किसान को ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी के साथ मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाते रहें। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।